राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। आज मैं आपको गणेश चौथ की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। अर्थात हर महीने की संकष्टी चौथ का जो व्रत करते हैं उस व्रत में कौन सी कहानी सुनी जाती है वो बताने जा रही हूँ। अगर आप हर महीने की चौथ का व्रत करते हो या फिर आप चार बड़ी चौथ का व्रत करें, दोनों व्रत में इसी कहानी को सुना जाए तो बहुत पुण्यफल प्राप्त होता है। आइए अब हम संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा सुनते हैं। बहुत पुरानी बात है, एक गांव में एक वैश्य परिवार रहता था। उन दंपति के दो बेटा बहू थे। छोटे बेटे की शादी को पंद्रह बीस दिन ही हुए थे। नई नई बहू घर में आई थी। घर का माहौल बहुत ही खुशनुमा था। बड़ी बहू के एक बेटा और एक बेटी थी और वैश्य दंपति के बड़े बेटे को परचूनी की दुकान थी, जबकि छोटा बेटा सरकारी नौकरी करता था। वैश्य दंपति का जीवन बहुत खुशी खुशी व्यतीत हो रहा था। नई बहू बड़ी ही आदर्श विचारों वाली महिला थी। वह सभी तरह के व्रत उपवास जब वह कुंवारी थी अपने मायके में भी करती थी। उसने आते ही घर परिवार की सारी जिम्मेदारी संभाल ली। सभी लोगों ने जब उसका व्यवहार देखा तो वे बहुत खुश हुए। तब एक दिन की बात है, छोटी बहू ने अपनी सास ससुर से कहा कि माँ बाबूजी, कल महीने की चतुर्थी है। मैं जब से समझदार हुई हूँ तभी से मैं चौथ माता का व्रत करती आई हूँ। मैंने अपने मायके में हर महीने की चौथ के व्रत का प्रण ले रखा था। माँ बाबूजी, मैं अपने मायके में भी हर महीने की चौथ का व्रत करती थी, तो कल गणेश चतुर्थी है, क्या मैं यह व्रत कर सकती हूँ? तब वैश्य दंपति ने कहा कि बहू, तुम्हारे मायके के रीति रिवाज यहाँ नहीं चलेंगे। हमारे जो रीति रिवाज हैं तुम्हें वही निभाने पड़ेंगे। तभी जेठ जेठानी ने भी माँ बाबूजी की हाँ में ही हाँ मिलाया। जेठानी ने देवरानी से कहा, अरे तुम्हारे मायके के रीति रिवाज यहाँ नहीं चलेंगे, यहाँ तो वो ही करना होगा जो पीढ़ियों से चलता आ रहा है। तभी छोटे बेटे ने अपने माँ बाबूजी और बड़े भाई भाभी से कहा कि अगर यह कोई व्रत करना चाहती है तो इसमें क्या गलत है, इसने कुछ गलत नहीं कहा। आप सबको नहीं करना है तो आप मत कीजिए, लेकिन इसको तो व्रत करने की आप इजाज़त दे दीजिए। लेकिन वैश्य दंपति ने नाराज होकर साफ मना कर दिया कि कोई चतुर्थी वतुर्थी का व्रत नहीं करेगा, यहाँ जो चलन पहले से चलता आ रहा है वही चलेगा।
कोई नया नियम नहीं लगेगा। बेचारी छोटी बहू दुखी और उदास हो गई। उस रात्रि को उसने भोजन भी नहीं किया। तब रात्रि में जब उसके पति ने देखा कि उसकी पत्नी बिस्तर पर पड़ी रो रही है, दुखी हो रही है, तो उसने अपनी पत्नी से कहा कि प्रिय, तुम चुपचाप कमरे में चौथ माता की पूजा कर लेना और व्रत भी कर लेना और एक समय खाना खा लेना। तुम यह सारा कार्य चुपचाप करना, किसी को पता भी मत चलने देना। तब छोटी बहू अपने पति से बोली कि मैं दिन का खाना नहीं खाऊंगी तो सबको शक हो जाएगा। तब उसका पति बोला कि तुम खाने की थाली कमरे में लेकर आ जाया करना और कह देना कि मुझे अभी भूख नहीं है, बाद में खाऊंगी। और फिर उस खाने को तुम गाय को दे देना या फिर ज़मीन में गाड़ देना या बाहर भीख मांगने वाले आते हैं उन्हें दे देना। अच्छे काम के लिए झूठ अगर बोला जाए तो वह झूठ नहीं होता है। और शाम को चंद्रमा को अर्घ्य देकर भोजन कर लेना। यह सुनकर उसकी पत्नी बहुत खुश हुई। पूरी रात्रि वह खुश होती रही। दूसरे दिन उसने चौथ माता का व्रत किया और पूजन किया और दिन का खाना वह कमरे में लेकर आ गई। उसकी थाली में चार रोटियां, चावल और दाल थे, जिसमें से उसने एक रोटी गाय को, एक रोटी कुत्ते को, एक रोटी भिखारिन को और एक रोटी चावल और दाल जमीन में गड्ढा खोद कर गाड़ दिया और रात्रि में चुपचाप चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत खोल लिया। अब वह हर महीने ऐसा ही करने लगी। तब चौथ माता ने सोचा कि इसके सास ससुर और जेठ जेठानी ने मेरा बहुत अपमान किया है, इन्हें तो सबक सिखाना ही चाहिए। आज इन्होंने मेरा अपमान किया है, कल कोई और करेगा। तब चौथ माता का प्रकोप उनके ऊपर हुआ। तब चौथ माता ने वेश्या दंपति और उसके बड़े बेटा बहू को शाप दे दिया। छोटी बहू के ससुर को लकवा मार गया और जेठ की परचूनी की दुकान में आग लग गई, जिससे उनका सब कुछ जलकर खत्म हो गया। घर की जिम्मेदारी उठाने का सारा बोझ छोटे बेटे के ऊपर आ गया। छोटा बेटा और बहू ने घर की पूरी जिम्मेदारी संभाल ली। छोटा बेटा बहू ने अपना कर्तव्य खूब अच्छे से निभाया। छोटी बहू घर का सारा काम करती और जब समय मिलता तो सास ससुर की सेवा करती। छोटा बेटा घर के सारे खर्च उठाने लगा। जेठ जेठानी बहुत दुखी रहने लगे। एक दिन जेठानी के दोनों बेटों को शीतला निकल आई। घर में कलेश का माहौल हो गया।
बच्चे बुखार से तड़पने लगे। एक के बाद एक उनके घर में मुसीबतें आने लगी। उधर चौथ माता के आशीर्वाद से छोटी बहू को गर्भ ठहर गया। साल भर इसी तरह चलता रहा। जेठ को कोई नौकरी नहीं मिल रही थी। वैश्य दंपति बीमार रहने लगे। जेठानी दुखी और परेशान रहने लगी। जेठानी के बच्चे आए दिन बीमार पड़ने लगे। इस तरह एक साल पूरा व्यतीत हो गया। तब एक दिन देवरानी को दो जुड़वां बच्चे पैदा हुए और देवर की नौकरी में तरक्की हो गई। एक के बाद एक उनको खुशियां मिलने लगी। तब एक दिन वापस से चतुर्थी का व्रत आया। नई बहू अपने कमरे में चोरी चोरी चौथ माता का पूजन कर रही थी। पूजन की आवाज़ सुनकर जेठ जेठानी और सास उसके कमरे में पहुंच गए। देवरानी ने जब उनको देखा तो वह डर गई कि पता नहीं अब क्या होगा, लेकिन किसी ने कुछ नहीं कहा। वे सभी हाथ जोड़कर चुपचाप वहीं बैठ गए। छोटी बहू ने पूजा करी, आरती करी और उन्हें प्रसाद दिया। तब जेठानी, जेठ व सास ने कहा कि बहू, तुम अपनी चौथ माता से कहो कि वे तुम्हारे ससुर को ठीक कर दे और जेठ की परचूनी की दुकान भी वापस लग जाए और बच्चे भी जल्दी से ठीक हो जाएं। अगर ऐसा हुआ तो बहू, हम भी तुम्हारे साथ हर महीने की चौथ का व्रत करेंगे। तब बहू बहुत खुश हुई। उसने कहा, माँ, भाभी, भैया, नेकी और पूछ पूछ, आप आज से ही व्रत करना शुरू कर दीजिए और फिर चौथ माता का चमत्कार देखिए, सब ठीक हो जाएगा। आपकी सभी मनोकामनाएं चौथ माता व गणेश जी पूरी कर देंगे। उस दिन पहली बार नई बहू के साथ सास, ससुर और जेठ जेठानी ने भी व्रत रखा और रात्रि को चंद्रमा को अर्घ्य देकर उन्होंने भोजन किया, जिस वजह से चौथ माता उनके ऊपर प्रसन्न हो गई और उनका सब पहले जैसा हो गया। बच्चे भी स्वस्थ हो गए, ससुर का लकवा भी ठीक हो गया और जेठ की परचूनी की दुकान भी हो गई। तब एक दिन सास ने अपनी नई बहू से कहा कि बहू, मेरी एक बात समझ में नहीं आई। अगर तुम्हें व्रत करते साल भर हो गया है तो तुम दिन का खाना लेकर कमरे में आती थी, तब तुम उस खाने का क्या करती थी? तब छोटी बहू अपनी सास ससुर और जेठ जेठानी से बोली कि माँ बाबूजी, भैया भाभी, मैं दिन के खाने में से एक रोटी गाय को, एक रोटी कुत्ते को, एक रोटी भिखारन को और एक रोटी चावल और दाल उठियाड़े में गड्ढा खोद कर गाड़ देती थी। तब उसकी बात का किसी को भी विश्वास नहीं हुआ।
तब वह उन सबको लेकर गाय के ग्वाड़े में गई। छोटी बहू ने गाय से पूछा तो गाय के मुंह से फेस के फूल झड़ने लगे। कुत्ते से पूछा तो कुत्ता पूंछ हिलाने लगा। भिखारिन से पूछा तो उसने छोटी बहू को ढेरों आशीषें दी और सच बात बता दी कि वह हर महीने की चतुर्थी के दिन एक रोटी मुझे देती थी। तब छोटी बहू ने जमीन खोद कर दिखाया तो उसमें रोटियां सोने के बिस्कुट में बदल गई, चावल सच्चे मोतियों में बदल गए और दाल सोने के मोतियों के ढेर में बदल गए। यह देखकर सबको बहुत आश्चर्य हुआ। तब सास ससुर और जेठ जेठानी नई बहू के चरणों में गिर पड़े। तब छोटी बहू उन्हें उठाते हुए बोली कि आप बड़े हैं और बड़े ही रहेंगे, आप मेरे नहीं चौथ माता के पांव पकड़िए, मैं आपके पांव लगूंगी। तो हे चौथ माता, जैसा सुख आपने छोटी बहू को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको हर महीने की चौथ पर सुनी जाने वाली व्रत कथा सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। आज से पहले यह कहानी यूट्यूब पर किसी ने नहीं डाली है। यह कहानी मैंने पहली बार आपको सुनाई है। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। धन्यवाद।